आप लोग को मैं जो साथ पीम पे रोज वीडियो जारी करता हूं काउंटडाउन सीरीज का उसमें हर दिन एक टॉपिक को टच लिया जाता है जिसो आपको सीधे टच करें तो आज का टॉपिक जो है वो बड़ा थुड़ा सा इनू नेगेटिव है लाकिन नेगेटिव ही हम इसको पॉजटिव करेंगे और वो है कि अभी भी आप गलती कर रहे हैं यह सारे उन सारे नीज एस्परेंट्स के लिए है जो गयस करो क्या वीडियो को रोको और क्या-क्या गलती आप कर रहे हो यह सोचे और अगर आपने अपनी गलतियां आइडेंटिफाई कर ली त और वो यह गलती है कि टेस्ट का छोड़ना और यह एजियूम करना कि पहले सलबस कम्प्लीट कर लें फिर टेस्ट दें यह जो थौट है बहुत ही नेगेटिव थौट है क्योंकि टेस्ट रखाई जाता है सलबस को कम्प्लीट करने के लिए टेस्ट रखा ही जाता है सलबस को कम्प्लीट करने के लिए पहले अगर हमने जैसे मेरा टेस्ट सेरीज है नीचे उसका लिंक दे दूँगा वीडियो का पूरी टेस्ट सेरीज हमें स्टार्ट कर रहा है वो देखना आप उस टेस्ट सेरीज को हमने बहुत साइंटिफिकली मालो मैं अपने टेस्ट वीज की बात करता हूँ, और अगला टेस्ट फोर्थ को और उसमे भी दोडो टोपिक आ रहा है, तो पूरा फ़र्स्ट टेस्ट देने के बाद, यानि 2 तारीक के पाँच बच के 20 मिनट के बार, you'll be free till 4th उस पूरे duration में आप वो सिलबस तयार करो तो जो part test दिया है मैंने तो 5 part test दिये 11 के 5 12 के फिर 6 भी उसी का combination है तो ये जो duration है करीब करीब 25 देज का 24 देज का ये सिलबस तयार करने के लिए दिया है अब इसके लिए आपको especially सिलबस तयार करना फिर test लिखना है तो ये आप गलती कर रहा है और इस वीडियो में मैंने यही point out किया है कि please ये गलती मत करो योगि ये गलती हम लोग हर साल देखते हैं लोगों को करते हुए और हर साल देखते हैं टैलेंट को बिखरते हुए ऐसा जो deserving बच्चा जो डॉक्टर बन सकता था उसको हमने बरबाद होते हुए देखा है उसका selection रुकते हुए देखा है और ये छोड़ी छोड़ी जो गलतीयां हैं ये आप expect करिए कि ये गलतीयां आपसे ना हो आज हम लोग आपको बता रहे हैं और मैं ऐसा कुछ है तो बताऊँगा नहीं जो गलत हो अपने reputation को खरात तो करूँगा नहीं क्योंकि मैं यही पढ़ा ही रहा हूँ काम ही यही है आगे भी यही काम होगा तो गलत बताऊँगा तो अगले साल आप तो लोगों को बोलोगे तो जुट बोलते है यह प्योर आपके फेवर में है प्लीज गलती मत करिये टेस्टिंग से जितनी learning हो सकती है कभी भी उतनी learning कहीं से नहीं हो सकती है अगर आपने पूरे साल कोचिंग किया इकप सलबस खतम कर लिया है कोचिंग में तो आपको अलग से सलबस अगर नहीं खतम करने का टाइम मिला है तो भी कोई जरुवत नहीं हो उसके लिए आप टेस्ट मत छोड़ो अगर आपने उसके लिए टेस्ट छोड़ दिया तो आपने पैरों पे को लाड़ी मार दिया आपका नुकसान होने वाला है जो टेस्ट सीरीज का जो फ्लो है जो पार्ट टेस्ट अलबस का फ्लो है वो खुद आपके लिए हेल्प करेगा आपके चैप्टर के अंडरस्टैंडिंग बेटर करने में गलत कर रहे हैं एक भी टेस्ट आप छोड़ना है तो गलत कर रहे हैं स्टड़ी का मैक्सिमाइजेशन स्टड़ी का बेस्ट आउटपुट प्रेशर में ही आता है बहुत सारे टीचर्स हम लोग खुद एक्जामपल देते हैं भाई जब कोई फ्रिक्शन दोगे प्रेशर तो नेचरली शाइन होगा आप सूस पे पॉलिस करते हो तो प्रेश करते हो शाइन आता है तो प्रेशर दोगे तो आउटपुट बेस्ट आएगा यारी यह गलती आपको नहीं करनी है कमेंट करके अपने प्रॉब्लम्स अपनी दिक्कते मुझे बताओ साथ पीम पे रोज जुड़ो ज्यादा महनत करो हर दिन पिछले दिन से बेटर करो that is my expectation so all the very best thank you very much बाए